एक मा के लिए उसकी संतान चाहे उमर में कितने भी बड़ी हो जाए वो संतान उससे उमर में कितना भी जादा अब बुढ़ा ही क्यों न हो जाए मा के लिए उसका संतान बच्चा ही रहेगा उसके लिए हमेशा दिल का टुकडा ही रहेगा सल्मान खान की मा सुशीला भी उनहीं मा से में से एक है जो की अपने बच्चे की तकलीफ कतई बरदाश्त नहीं कर पाती थी सल्मान खान की मां सुशीला के बारे में आपको शायद ही मालूम हो जो आज सल्मा के नाम से जाने चाती है सल्मा खान शादी के बाद सल्मा खान बनी सल्मान खान की मां के बारे में सल्मान खान के पता सलीम खान ने एक बात बताई थी एक इंटरव्यू में उन्होंने बताया था, कैसे सल्मान खान को जब ठारत दिनों के लिए चेल में वक्त गुजारने के लिए जेल में जाना पड़ा, पानी पीते वक्त भी घुटन महसूस करती थी सल्मान खान की मा, सलीम खान. सलीम खान ने बताया कि कैसे उनकी मा को सर्मान से भी जादा तकलीप हुई उस दर्द भर इस्थिती का कोई हिसाब नहीं लगाया जा सकता कानून में इसका कोई भी लौ नहीं है कोई कानून नहीं है इसकी कोई सजा और कोई भी सोलिशन नहीं है ये संतान को सजा मिलती है तो मा को से कितना दर्द होता है और दर्द का दवाब भी नहीं है यही कारण है कि उनकी मा और उनके पेता जब तक सल्मान घर नहीं आये तब तक हर एक दिन घुटते रहे थे नेक्ष्ट नाइन यूजूम से त्रिप्तिक रिपोर्ट